कोरोना वायरस महामारी के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिसके चलते अर्थव्यवस्था भी पूरी तरह से चौपट होती हुई नजर आ रही है। Himachal Pradesh की टूरिज्म इंडस्ट्री भी इस महामारी की चपेट में आ गई है। प्रदेश के सबसे खूबसूरत पर्यटन स्थल डलहौजी खजियार में भी सैकड़ों होटल वीरान है, क्योंकि इस महामारी ने पर्यटन कारोबार की कमर तोड़ दी है। प्रदेश कांग्रेस पार्टी की वरिष्ठ नेत्री और डलहौजी से विधायिका आशा कुमारी ने पत्रकार वार्ता के दौरान कहा है कि इस महामारी ने सब चौपट कर दिया है, लेकिन डलहौजी में टूरिज्म बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। यहाँ पर होटल के साथ साथ टैक्सी चालक, घोड़े वाले और कुली का काम करने वाले लोगों का रोजगार भी प्रभावित हुआ है। इस महामारी को पूरा एक साल होने के बाद भी कारोबार पटरी पर नहीं लौट सका है। आशा कुमारी ने कहा है कि Himachal Pradesh की जयराम सरकार को टूरिज्म इंडस्ट्री को जिंदा रखने के लिए किसी विशेष पैकेज का ऐलान करना होगा। वहीं दूसरी ओर डलहौजी से कांग्रेस की विधायिका आशा कुमारी का कहना है कि
टूरिज़्म इंडस्ट्री के साथ जुड़ी हुई इंडस्ट्री होती है, यानी जैसे टैक्सी वाले हैं, बस वाले हैं, गाइड्स हैं, एंड एडवेंचर स्पोर्ट्स वाले हैं, ये सारा कुछ जो है इसी के साथ जुड़ा होता है। वो चाहे आपके बोटिंग पॉइंट्स हैं, जो भी है, सब टूरिज़्म इंडस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ है। हमारी सरकार से मांग है कि जब तक ये महामारी चलती है तब तक इन आ, सारे ही सेक्टर्स को आ, कुछ ना कुछ राहत दी जाए। एक तो जो इलेक्ट्रिसिटी के डिमांड चार्जेस हैं ये माफ़ किए जाएं, पानी बिजली तो फ्री कर देनी चाहिए जब तक ये महामारी का अंत नहीं होता। इसी तरह से जो छोटे व्यापारी हैं, दुकानदार हैं, इनका भी हालत अच्छी नहीं है, क्योंकि निश्चित तौर पे सभी जो हैं करियाना का या एसेंशियल गुड्स तो नहीं बेचते हैं, लोगों के तरह तरह के बिजनेस हैं। तो अगर लोगों को राहत नहीं मिलेगी तो टैक्स की राहत के अलावा आज की तारीख में आपके पास कोई विकल्प नहीं है। और उसके अलावा पैकेजेस दें आप, स्टिमुलस पैकेजेस दें, ये घोषणा वाले पैकेजेस नहीं, जुमले वाले पैकेजेस नहीं, स्टिमुलस पैकेजेस दें जिससे लोगों का कारोबार जो है वो पैर पे खड़ा हो सके। और मैं समझती हूँ कि सरकार को मॉनिटरिंग जो है वो करने की सख्त ज़रूरत है।
जाहिर सी बात है कि जिस तरह टूरिज्म इंडस्ट्री पूरी तरह से प्रभावित हुई है, ऐसे में इस इंडस्ट्री को पटरी पर लाने के लिए सरकार को विशेष पैकेज का ऐलान करना होगा ताकि इन्हें दिक्कतों का सामना न करना पड़े। ईटीवी भारत के लिए चंबा से मंजूर पठान की रिपोर्ट।